पहले सबसे बात करते हैं कि जनाब आपने एक ट्वीट कैसे बनाना है किसी भी एक टॉपिक से रिलेटेड और उसको फिर शेयर कैसे करना है अपनी पोस्ट बनाने के बाद, ठीक है। और ये जो चीज़ है हम किस तरीके से मैनेज करेंगे। ऑब्वियसली जब हम आर्टिकल लिखना स्टार्ट करेंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगा रेफरेंसेस और बाकी चीज़ों के बारे में, but for now we are starting with a short content type, ठीक है। फेसबुक की पोस्ट, tweets और ब्लॉग्स इसी के अंदर देखने वाले हैं। सो ये लेक्चर जो है ये डिपेंड करता है कि ट्वीट कैसे बनाते हैं, और उसके बाद हम अगले पार्ट में देखेंगे कि how to write a blog, ठीक है। फिर उससे अगले वाले में देखेंगे how to write Facebook posts with chatgpt और AI, ठीक है। और इसके साथ ही आपको मैं एक और टिप दूंगा कि आप how to write content for others to earn, कि आप अगर फाइवर या अपवर्क पे जाते हैं और आप कंटेंट राइटर की जॉब लेके किस तरीके से पैसे कमा सकते हैं। Let's begin this. और इसके लिए आपको बाकायदा जो है वो गूगल क्रोम पे दोबारा से जाना पड़ेगा, और अगर आप मेरे साथ ये प्रैक्टिस करते जाएंगे it would be easier for you, ठीक है जी। सबसे पहली चीज़ मैं डायरेक्टली मूव करूंगा यहाँ से परप्लेक्सिटी पे। <clears throat> ये है जी परप्लेक्सिटी, ये वेबसाइट है जिसके अंदर आप डिफरेंट किस्म की सर्चेज कर सकते हैं। ये इसका इंटरफेस इस तरीके से होता है, आप इससे कोई भी क्वेश्चन पूछें it's going to answer you. और दूसरी चीज़ हमारे पास है chatgpt, इसके बारे में सबको पता है। This one, आपके पास इसकी आईडी होगी, अगर नहीं है तो आप इसकी आईडी बना लें and then you can utilize this tool for later stages. मैं असल में जो मेरी लॉगिन वाली आईडी है मैं उसे लाता हूँ यहाँ पे ताकि इजीली हम देख सकें। ये मेरे पास chatgpt है लॉगिन करने के बाद, और फिर साथ में मेरे पास परप्लेक्सिटी है। ये दोनों चीज़ें मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल हैं। मैं इन दोनों को यूटिलाइज करके एक tweeter की पोस्ट पहले बनाऊंगा, फिर हम चलेंगे आहिस्ता आहिस्ता एक ब्लॉग की तरफ और Scientific Writing की बात कर रहे हैं, हम content राइटिंग की बात नहीं कर रहे यहाँ पे, राइट। हमने यहाँ पे यूज़ करना है gpt4. अगर आपके पास gpt4 plus version नहीं है, you can use 3.5 gpt as well which is freely available. मैं इसका पे कर रहा हूँ तो मेरे पास ये पेड में है, तो मैं इसको ब्राउजिंग यूजिंग बिंग डेटा ये इस पर क्लिक कर लेता हूँ। एंड अगर आपको नहीं पता तो ऑलरेडी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्लगइन्स ऑलरेडी मौजूद हैं, जो जितने काम हमने किए हैं ना अभी तक वो आप chatgpt में भी कर सकते हैं, बट this these are कदरे स्लोअर देन अदर ऑप्शन जो हमने यहाँ पे लगाई। यहाँ पे मैं अपने कीवर्ड्स लिखूंगा, आपने अपने लिखने हैं, ठीक हो गया। कीवर्ड्स मैं अपने लिखूंगा, आपने लिखने हैं।
मैं इसको कहता हूँ please write a tweet, tweeter thread मैं बोलूंगा ऑन दी फॉलोइंग टॉपिक। ये मैंने एक फॉलोइंग टॉपिक का मैंने लिख दिया। अब मैं शिफ्ट एंटर दबा के नीचे लिखूंगा टॉपिक का नाम। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ डेट यूज ऑफ, अब मैंने इसको पूरा सेंटेंस बना के देना है बिकॉज ये कीवर्ड्स नहीं लेगा यहाँ पे। अगर आप कीवर्ड्स लिखेंगे भी इट्स फाइन, लेकिन ये यूज ऑफ वो सारी चीजों को जरूर साथ में आपने लिखना है। अब आपने कीवर्ड सिर्फ नहीं देने, आपने लिखना है use of data science in agriculture to increase the food security by 2050. Please write a Twitter thread on this. मैंने टॉपिक लिख दिया अपना, क्योंकि मैंने ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल है तो प्रॉम्प्ट बनाना और प्रॉम्प्ट बना के लिखना जरूरी है, कीवर्ड्स की बेस पे ये काम नहीं करने वाला, ठीक है। अगर किसी के पास chatgpt 4 नहीं है, don't worry about that, chatgpt 3.5 भी इस पे काम करेगा, so you don't need to worry. ये देखें जरा, यहाँ पे मैंने 3.5 पे काम किया, मेरे पास फिर भी काम कर रहा है, सो मैं 3.5 पे ही चल लेता हूँ इसे। ये मेरे पास एक tweeter थ्रेड आ गया। tweeter थ्रेड क्या होता है? अगर किसी ने tweeter कभी यूज नहीं किया तो मैं उनको दिखा देता हूँ कि ट्वीट कुछ इस तरीके से tweeter चलता है। आपकी ये वेबसाइट है, बाय द वे मेरे पास जो मेरी आईडी है that is this one, at the rate Ammar underscore Tufail. So if you follow me then we can follow you, follow each other. And then afterwards आप यहाँ पे tweeter थ्रेड लिखते हैं, यहाँ पे एक ट्वीट लिखते हैं, फिर आप ऐड करते जाते हैं, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, and then you can add. अगर आपने सिंगल ट्वीट करना है तो आप इसी को यहीं पे बोलेंगे convert this into single tweet only and use emojis inside. Emojis ये वाले हैं, क्रॉप आ गया, ग्राफ आ गया, ग्लोब आ गया, प्लांट आ गया, कीड़े मकोड़े जो भी आ गए, चेन्स एंड दिस, और साथ में ये हैशटैग भी दे रहा है आपको, which is essential for Twitter. Data science is transforming agriculture, ensuring food security by 2050 by leveraging data-driven insights. Farmers optimize resources, predict crop diseases, optimize supply chain, and make informed market decision. Let's embrace this transforming, transformative text. Tech. तो ये इस तरीके से ट्वीट लिखा गया। अब आप देखें इसकी कोई सेंस नहीं बन रही, आप एक स्टेटमेंट दे रहे हैं लेकिन इसकी कोई सेंस नहीं बन रही, किसी के लिए नॉलेज नहीं है, ठीक है। अब अगर हमने इसको एक फ्रूटफुल tweeter के अंदर चेंज करना है अगर हमने फ्रूटफुल tweeter के अंदर इसे चेंज करना है, then I will ask this कि आप मुझे बताओ कि ये किस तरीके से चेंज कर रहा है। कोई एक क्वेश्चन पूछना है जो हमने कंक्लूजन सेंटेंस के क्वेश्चन नहीं बनाया था कि कनाडा रहने के लिए अच्छा है या नहीं अच्छा, वो वाला सेंटेंस हमने यहाँ पे पूछना है इससे। Why data science is, is crucial to crucial for food security by 2050. Make a simple Twitter thread for scientific community which belongs to agricultural background. And अब मैं यहाँ पे इसको इंफॉर्मेशन दे ही जा रहा हूँ, जितनी इंफॉर्मेशन दूंगा वो उतना अच्छा बनाएगा। कॉमा यूज इमोजीज, कॉमा अब इसको और अच्छे तरीके से बनाते हैं। मैं इसको कहता हूँ make a Twitter thread for Twitter thread of 5 tweets. ठीक है, डन। अब देखते हैं ये 3.5 मॉडल इस पे काम करेगा, इट विल टेक टाइम। अब आप चेक करें उसने जो यहाँ पे मुझे रिजल्ट्स दिए हैं, this is some kind of fruitful, like the crucial role of data science in ensuring food security by 2050 for the agricultural community. अब मेन थ्रेड इसका हमारे काम का नहीं लग रहा, सो मैं कहता हूं कि मेक द फर्स्ट ट्वीट अट्रैक्टिव। तो आप यहां से फर्स्ट ट्वीट को अट्रैक्टिव बनाने के लिए कहते हैं data science is the key to feeding world by this this this. अब मैं क्या करूंगा, ट्वीट करने के लिए मैं इसे कॉपी करता हूँ, tweeter पे गया, यहाँ पे मैंने किया पेस्ट। ठीक है, अब जाहिर बात है ये जो है, ये जो रेड कलर आ रहा है इसका मतलब ये है कि आपकी लिमिट माइनस फोर्टी सिक्स में ज्यादा हो गई है करेक्टर्स में। ठीक है, मैं इसको रिमूव करता हूँ, 12 करेक्टर और एक्स्ट्रा है। मैं tweeter को ही बोल, उसको ही बोलता हूँ कि रिमूव 46 कैरेक्टर्स, रिमूव 46 कैरेक्टर्स एंड रिड्यूस टेक्स्ट। सिर्फ उसको मैं काम बता रहा हूँ कि ये कर दो, वो कर दो, वो कर दो। ठीक है, एंड इट डिड। कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। स्टिल इट्स मोर वर्ड्स, तो मैं इसको एंड वाले को रिमूव कर देता हूँ। एंड नाउ यू सी कि हमारा data science is vital for feeding the world by 2050 with a growing population and agriculture challenges, data driven insights are crucial for sustainable food production. Let's embrace data science in agriculture and ensure food security for all. ये आपने डिसाइड करना है if it sounds good और नॉट। रीजन क्या है, आप सोल रिस्पॉन्सिबल हैं जो यहाँ पे पेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि tweeter की आईडी मेरी आईडी है। अगर मैं कोई ऐसी वैसी चीज लिखूंगा लोग समझेंगे मैंने लिखा, उनको नहीं पता AI ने लिखा है। So then I will add a thread here. अब ये एक थ्रेड बन जाएगा ये प्लस के बटन पे क्लिक करने के बाद, ठीक है, ये वाला प्लस का बटन। अब मैं क्या करूंगा, ये जो मैंने ऊपर वाले पांच बनाए हैं ना, इनको बारी बारी पेस्ट करूंगा, like this one, copy paste. और जाहिर बात है एंड पे ज्यादा आ रहा है तो मैं एंड वाली लाइनें डिलीट करता जाऊंगा, या आप इसे बोल सकते हैं अगर आपके पास टाइम हो कि यार ये ज्यादा आपने बता दिया, इसको रिमूव करो कुछ चीजों को, और otherwise you can tweak according to your preference. For example इसके अंदर farmer can make informed decision और इरिगेशन। यहाँ पे इसको मैं डिलीट करता हूँ, यहाँ पे एंड लगा देता हूँ, स्टिल इट्स मोर, तो मैं कहता हूँ irrigation and fertilization. So I know कि मेरे फील्ड में कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैं उस तरीके से उसको ट्वीक करता जा रहा हूँ। And at the end copy paste. Obviously यहाँ पे भी ज़्यादा चीज़ें आ रही हैं, so I can either make it like that, और अदर थिंग इज यहीं पे आके मैं इस tweeter थ्रेड, इस थ्रेड के बाद यहाँ पे कहता हूँ make it under tweet limit, make it under tweet limit. So now it will, it should do it. मैं इधर पेस्ट कर देता हूँ सारा। लेट्स सी, प्रोबेबिलिटी है कि अब जो यहाँ पे सेंटेंसेस आ रहे हैं वो हमारे पास रिड्यूस्ड होंगे। तो मैं इसको दोबारा से कॉपी पेस्ट करता हूँ पहले से लेके आगे तक। Hopefully everything will be working fine. Yes, now it's working fine. उसको पहले नहीं हमने बताया था कि tweeter लिमिट आपने मेंटेन रखनी है। Still some problems, लेकिन I can resolve these issues hopefully.
और ये इशू आपको तब नहीं आएगा जब आप फोर वाला वर्जन यूज करेंगे इसका। तीन ट्वीट हो गए, चौथा हमने करना है। आप काइंडली फील्ड के बारे में फ़ौरन बना सकते हैं सेम ट्वीट, और आप अपनी अपनी आईडी से अगर करना चाहें तो आप करें, ताकि बाकी लोग फिर आपको वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। लें जनाब, ट्विटर थ्रेड तैयार है। इस तरीके से ट्विटर थ्रेड काम करता है। पहले आपने एक ट्वीट किया, फिर one by five, two by five, three by five, four by five, five by five, ये पांच tweets हो गए, फिर एंड पे कंक्लूजन है। तो ये एक थोड़ा सा छोटा सा ट्विटर थ्रेड बना है। आप इसके अंदर हैशटैग्स वगैरह भी यूज करते हैं, and then you can show कि आप क्या काम कर रहे हैं। और कोशिश ये करें कि आपके अपने फील्ड से रिलेटेड आप ट्विटर थ्रेड करें, आप किसी के फील्ड से रिलेटेड ना। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको ट्वीट करता हूँ यहाँ से, तो ये मेरे पास ट्वीट हो गया, and this is the tweet main, और ये इसके नीचे थ्रेड्स बने। And this is how you know कि आप डेटा साइंस पे काम कर रहे हैं और लोग आपको जानना स्टार्ट करते हैं कि दिस गाय और this one is working on the data science workflow. तो ये मैं आपको इसका लिंक भी शेयर कर देता हूँ। This is just a short example जो हमने पाँच से सात मिनट लगाए हैं मैक्सिमम, राइट, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगाया। तो अगर आप इस तरह ट्विटर की पोस्ट बनाएं तो it would be very helpful for you to show the world कि आप किसी चीज़ पे काम कर रहे हैं, ठीक है। And this works really well. सीधी सी बात है। आपको एक मैं एक और आइडिया दे देता हूँ यहीं पे। अभी मैंने 3.5 को यूज़ किया एंड ये हाल है मेरे ट्विटर का कि इस तरीके से बन रहा है। अगर मैं यहाँ पे 4 को यूज़ करूँ, जो मेरे पास प्लस का वर्जन है, देन यू विल सी, ये चेक करें, ये और भी रिफाइंड वे में बना के देगा आपको ट्विटर थ्रेड, ठीक है, और ये करेक्टर लिमिट के अंदर रहेगा। अब अगर आपके पास chatgpt प्लस वर्जन नहीं है, आप सेम चीज को कॉपी करें और यहाँ पे पेस्ट कर दें परप्लेक्सिटी के अंदर, एंड देन रन।
तो ये इस तरीके से आपको सेम वे में tweeter थ्रेड बना के देगा। In addition it will give you the references Perplexity, तो ये आपको यहाँ पे रेफरेंसेस भी देगा। ठीक है, पहला मैंने यहाँ से लिया, दूसरा यहाँ से, तीसरा यहाँ से, चौथा यहाँ से। यही नहीं, आपको परप्लेक्सिटी कुछ और ऑप्शंस भी देता है। वन ऑफ देम इज आपको रिलेटेड क्वेश्चन बताता है कि इससे आगे क्या करना है, उससे आगे क्या करना है, उससे आगे क्या करना है। ठीक है, तो यहाँ पे gpt फोर यूज करने के लिए आपको बेसिकली, मैं अगर इसको डिलीट करूं, ये यहाँ पे अगर आप पेस्ट करते हैं तो gpt फोर तो ये यूज कर ही रहा है, साथ में अगर आपने को पायलट को यहाँ पे क्लिक कर दिया तो ये और भी हैवी किस्म का काम करेगा, जो पांच को पायलट आप यूज कर सकते हैं चार घंटों के अंदर अंदर। ठीक है, so this will enhance the capability of writing a tweet और अ ब्लॉग। अच्छा, ये तो मैंने बात की please write a Twitter thread. अगर मैं कहूं please write a blog, same वही चीज, सिर्फ मैंने tweeter थ्रेड को ब्लॉग से चेंज किया है। एंड मैं यहां पे ऑल की बजाय एकेडमिक पे क्लिक करता हूं, and when I run this, तो ये मुझे रेफरेंसेस एकेडमिक से देगा उठा के, रिसर्च पेपर्स आर्टिकल से। समझ आई? And if I click the Copilot, तो ये मेरे से और भी इंफॉर्मेशन मांगेगा, data science in agriculture, considering result, and it will actually enhance the capability of that blog or that Twitter thread. Same here, अगर आप इसको बोलते हैं make the same for make the blog for same thing, मैंने सिर्फ ये लिखा है, chatgpt भी उसका ब्लॉग बनाना स्टार्ट कर देगा विद द टाइटल। और आप चेक करें टाइटल की strength, data science in agriculture a key to enhancing food security by twenty fifty, twenty twenty five. So you can understand कि किस तरीके से ये काम कर रहा है। टाइटल दिया आपको, फिर उसने स्ट्रक्चर बना दी, पूरा ब्लॉग लिख के आपको दे दिया। ये पड़ा है जो पूरा ब्लॉग, ठीक है, मैं कुछ नहीं किया, उसने मुझे आइडिया भी दे दिया, उसने ब्लॉग भी दे दिया, and everything it is working by self. और यहाँ पे चेक करें जो इसने ब्लॉग दिया मुझे परप्लेक्सिटी ने, बियॉन्ड लिमिट है। चेक करें जरा, use of data science in agriculture to increase food security by twenty twenty five. And now you can check precision agriculture क्या है, क्रॉप यील्ड, फिर उसके रेफरेंसेस दे रहा है डिफरेंट पेपर्स के। chatgpt में रेफरेंसेस आने ही नहीं है, और अगर देगा भी तो ये रॉन्ग रेफरेंसेस देगा। इसी वजह से परप्लेक्सिटी की बात मैं कर रहा हूँ बार बार।
ठीक है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं परप्लेक्सिटी पे रेफरेंसेस सही आ रहे हैं आपके पास। ठीक है, और अगर आप आगे उसको एक्सटेंड करना चाहें, आप क्वेश्चन पूछते हैं what are the other examples, वो आ गया तो को पायलट अंडरस्टैंड करेगा। तो इस तरीके से आप ब्लॉग पोस्ट बनाते हैं और इसी तरीके से आप अपना tweeter बनाते हैं। चलें एक और आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाता हूँ। यहाँ पे आप में से काफी लोग जो हैं वो व्हाट्सएप स्टेटस भी लगाना चाहते हैं ना, मतलब मेरे जैसे लोग हैं चौथे के दिन उठ के कुछ छोटे से करेक्टर में इमोजीज के साथ लोगों को दिखाने के लिए कि मैं ये काम कर रहा हूँ। और अच्छी बात है ना, कच्चा बादाम से तो बेहतर है ना कि आप tweeter पे या अपने व्हाट्सएप के ऊपर ऐसी चीजें लगाएं। क्या ख्याल है? Let's do it. Make a WhatsApp status using emojis on the same thing. ले जनाब, और क्रिएटिव व्हाट्सएप स्टेटस आएगा, देखिएगा। एक आया, आपको नहीं पसंद, आप इसको बोल दें make five WhatsApp status, let's see, check कीजिएगा। आप अपने फील्ड के बारे में दुनिया को बता रहे हैं कि क्या नया आ रहा है, और इस वजह से मोबाइल की ऐप इंस्टॉल करना जरूरी है, क्योंकि वहीं पे बनाया, वहीं पे कॉपी किया, वहीं पे पेस्ट किया, वहीं पे स्टेटस लगाया और दुनिया देख रही है। दुनिया से मुराद आपके इर्द गिर्द वाले। जो लोग ये कहते हैं ना कि यार मैंने शो ऑफ नहीं मारनी अपनी रिसर्च की, ना मारे आप शो ऑफ, लेकिन दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो डांस करके वीडियोस डाल रहे हैं अपनी। आप तो फिर साइंस की बात कर रहे हैं और कोई गलत बात नहीं है। अगर हम नहीं बात करेंगे तो कौन करेगा? अगर साइंटिस्ट ही शर्माएंगे तो आम जनता को, आम आवाम को बताएगा कौन के क्या चल रहा है दुनिया में। ठीक है, सो प्लीज इस शर्म को साइड पे रखें और ऐसे लोगों में तरगीब देना शुरू करें इन चीजों की। ठीक है, अब अगर यहाँ पे आपने को पायलट को एक्टिवेट किया हुआ है, परप्लेक्सिटी फ्री में आपको वो कुछ दे रहा है जो यहाँ पे मैं तेईस चौबीस डॉलर महीने के खर्च रहा हूँ। परप्लेक्सिटी फ्री में सारे काम करके दे रहा है मुझे। So I don't need to spend even a single penny on this one. ठीक है, लेकिन उन्होंने बोला है कि प्रो ले लो आप, नया नया आया है, इसमें और चीजें, भाई मैंने नहीं लेना, I am good with this one. ठीक है, अच्छा मैंने सिर्फ अभी इसकी बात की है, यहाँ पे मैंने सिर्फ जिस चीज की बात की है that is Perplexity and ChatGPT, और हमने ब्लॉग लिखा है और tweeter थ्रेड बनाया। Let's deep dive into Bard now, which is new tool, बिल्कुल न्यू टूल है, आपको पता है, गूगल का बना हुआ है। इस पे चलते हैं, लेट्स सी। ये है जी बार्ड आपका, नजर आ रही स्क्रीन आपको?
यस, नजर आ रही होगी। ये बार्ड है, टोटली फ्री है, कोई चार्जेस नहीं है, वेबसाइट के साथ लिंक्ड है, chatgpt वेबसाइट के साथ लिंक नहीं है, मतलब ब्राउजिंग डेटा पे नहीं काम कर रहा होता until unless you click on that Bing thing. अब हम क्या करेंगे, हम सेम चीज को यहाँ पे लिखेंगे बार्ड के अंदर, प्रॉम्प्ट यहाँ पे लिखा हमने वही, आप देखिएगा जिनके पास सपोर्टेड नहीं है वो ओपेरा का ब्राउजर इंस्टॉल करके यहाँ से वीपीएन ऑन करें, ये मैंने पहले भी बताया था। आप चेक करें विद इन फ्यू सेकंड्स मेरे पास ये चीज आ गई, tweeter थ्रेड और something like that. Make this into a nice and attractive Facebook post to show off. मैं जानबूझ के शो ऑफ लिख रहा हूं क्योंकि इसने अब एक्स्ट्रा लेवल का इसमें टोन रखना है। आप जरा चेक कीजिएगा, ये जरा पढ़ें, आपको समझ आ जाएगी। Data science is revolutionizing agriculture. Data science is rapidly growing field, blah, blah, blah. Improve yield, doing that, doing that. फिर ये एक ड्राफ्ट है, आपको नहीं समझ आता, व्यू अदर ड्राफ्ट पे क्लिक करें, ये ड्राफ्ट नंबर टू, ये ड्राफ्ट नंबर थ्री, ठीक है, ये चेक करें। तो आप अपनी मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको कहता हूं यूज इमोजीज इनसाइड, ये इमोजीज आ गए इसमें, ठीक है। तो आप Facebook post, WhatsApp status, whatever you want to do, you can actually work on this. अब तीसरे ब्राउजर पे चलने वाले हैं हम, which is Bing AI. Bing AI के लिए आपको एज, माइक्रोसॉफ्ट एज जो है उसे इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आपको नहीं पता तो ये माइक्रोसॉफ्ट एज वही है जब आप नई नई विंडो इंस्टॉल करते हैं और आप, आपसे वो पूछता है यूज करना है, आप कहते हैं नहीं। ये वो वाला माइक्रोसॉफ्ट एज है। मैं उस पर जाता हूँ डायरेक्टली, जस्ट अ मिनट। ये है जी माइक्रोसॉफ्ट एज बिंग AI, ठीक है। आप इस पे जाने के बाद यहाँ पे चैट पे क्लिक करेंगे। चैट पे क्लिक करने के बाद there are many things which you can do. For example यहाँ पे बिंग AI पे आप गए हैं, माइक्रोसॉफ्ट बिंग पे, यहाँ पे चैट पे क्लिक करें, ठीक है। तो इस तरीके से बिंग AI सर्च स्टार्ट होगी।
अब आप चेक करें, balance, more accurate, creative and precise, ये तीन किस्म के टूल्स यहाँ पे यूज होते हैं और ये gpt4 एल्गोरिथम को यूज कर, यूज कर रहे हैं। अगर किसको नहीं पता तो रिसेंटली AI की दुनिया के अंदर ये नया एक इनकलाब आया है कि gpt4 जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट आंसर देता है gpt 3.5 के थ्रू, अ, की बेस पे। और यहाँ पे जो भी आप टोन सेलेक्ट करते हैं आपको डिफरेंट तरीके से आंसर आते हैं। अब यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा लेवल खेलने लगा हूँ, ठीक है। कैसे? पहले तो हम वही चीज़ बनाते हैं, tweeter thread comma use emojis inside, enter. देखिएगा ये थोड़ा टाइम लेगा, but I said creative tool को यूज करो। अब आप चेक कीजिएगा, थोड़ा स्लो चलेगा but it will give you more accurate tweets, threads और whatever you want to do, वो आपको मोर एक्यूरेट देगा, जिससे आपकी डिजिटल अपीयरेंस बढ़ेगी, ब्लॉग्स आप अच्छे लिख सकते हैं। जितनी आप इंफॉर्मेशन देंगे ना प्रॉम्प्ट के अंदर, वो उतनी इंफॉर्मेशन ज्यादा अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करेगा। एंड हियर यू गो, ठीक है, ठीक हो गया जी। अभी सिर्फ इतना ही नहीं, वो कहता है ना रुको जरा सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का अगर किसी को नहीं पता। तो ये राइट साइड पे ना, राइट कॉर्नर पे बिंग का बी आ रहा होगा, ये वाला, इस पे अगर आप क्लिक करें तो आपके पास कुछ इस तरीके से चीज ओपन हो जाएगी जिसको हम प्रॉम्प्ट कहते हैं, चैट बॉक्स कहते हैं। आप लोग बोर तो नहीं हो रहे बाय द वे? जो लोग बोर हो रहे हैं ना वो सो जाएं जाके, सिंपल इज दैट। ये चेक करें, ठीक है। अच्छा, जब मैंने छोटी चीजें लिखनी थी ना, यहाँ पे चैट कर रहा था मैं, कंपोज पे क्लिक करो अब आप, ओ हो हो बला चीज आने वाली है। अगर किसी के पास बिंग AI है तो स्टार्ट मेरे किया हुआ है उन्होंने, तो ये चेक करें, कंपोज पे मैंने क्लिक किया, मैं इसको जूम इन करता हूँ थोड़ा सा। कंपोज पे क्लिक करने के बाद आपके पास what you want to write about वो आएगा। मैं कहता हूं कि भाई मैंने ये लिखवाना है तुमसे कि tweeter थ्रेड बना के दो मुझे, या मैं कहता हूं ब्लॉग बना के दो ऑन द फॉलोइंग टॉपिक, ये मैंने कहा है और मैंने बोला है यूज इमोजीज, ये मैंने बोला है। अब वो कहता है टोन कौन सी रखनी है, प्रोफेशनल रखनी है, कैजुअल रखनी है, एंथुजियास्टिक रखनी है, इंफॉर्मेशनल रखनी है या फनी रखनी है। मैं कहता हूँ फनी रखो, देखते हैं कितना की फनी होता है, साडे अगे फैसलाबादियां अगे। सो लेट्स सी, पैराग्राफ बनाना है, ईमेल बनाना है, ब्लॉग पोस्ट बनाने के आइडियाज जनरेट करने हैं। मैंने कहा ब्लॉग पोस्ट बनानी, मैंने पहले भी बताया भाई। शॉर्ट बनाना है, मीडियम के लॉन्ग, ये तो वो हिसाब है, भाजी कौन से कलर का सूट लेना है, फलां कलर का, हमारे पास ये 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 कलर पड़े हैं, वो ये नहीं कहेगा कि फलां नहीं पड़ा हुआ। तो ये मार्केटिंग है इनकी, वो आपको बाकायदा इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और आपके जो ब्लॉग है उसको एट द एंड फाइनलाइज करने वाले हैं। अब मैं जनरेट करता हूँ ड्राफ्ट, कुछ टाइम के अंदर आपके पास एक ज़बरदस्त किस्म का ड्राफ्ट जनरेट हो रहा है डाउन देयर, यहाँ पे ये चेक करें, ये पूरे का पूरा ब्लॉग लिख के आपको दे रहा है। और अगर आप इस ब्लॉग को पढ़ेंगे ना, कोई कॉमा की मिस्टेक नहीं होगी, कोई ग्रामेटिकल, ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होगी, कोई भी ऐसी मिस्टेक नहीं होगी which can be you know having some issues with your write up. अगर नहीं पसंद, आप चेंज द इमोजी कर सकते हैं, ऐड मोर सोर्सेज कर सकते हैं, शॉर्टन द पैराग्राफ कर सकते हैं, या आप यहाँ से रिफ्रेश कर सकते हैं या कॉपी कर सकते हैं। इट्स अप टू यू। आप सेम चीज को डिफरेंट वे में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने देखा है कि Blog Writing के लिए और बाकी चीजों के लिए हमारे पास चार टूल हैं, chatgpt, दूसरा हमारे पास था परप्लेक्सिटी, तीसरा हमारे पास बार्ड, चौथा हमारे पास बिंग डॉट ए आई या बिंग ai। और ये फ्री में है, बाकी सारे chatgpt जरा पैसे मांगता है, सारी बात है, अ, जिन लोगों को पता है chatgpt का they can pay, otherwise it's better कि आप फ्री वाले यूज़ करें, क्योंकि ज-, यही तो एक, अ, चीज़ है जो हमने करनी होती है। ओके, यहाँ तक आपको समझ आ गई चीज़ों की कि कैसे हम, अ, एक फनी चीज़ बनाते हैं, पैराग्राफ बनाना है, आइडियाज़ बनाने हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ। अब हम नेक्स्ट वे पे मूव करते हैं, जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि आपने लेआउट कैसे बनानी है अपने पेपर की, और फिर हम पेपर लिखना स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, राइट।